हेलो दोस्तों, welcome to agye earthamatics. जैसा कि आज के टाइम पे फ्यूल हमारे जो कि ख़त्म होने की स्थिति पे है, ऐसे में हमें एक रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स के रूप में सोलर एनर्जी का यूज़ कैसे करना चाहिए, आइए इसकी वर्किंग प्रिंसिपल को हम समझने की कोशिश करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, ये जो डायग्राम में आपको दिख रहा है वो एक सोलर पैनल जो कि फोटोवोल्टिक सेल पर वर्क करता है। इसे फोटोवोल्टिक सेल क्यों कहते हैं? क्योंकि क्या होता है, सूर्य का प्रकाश जो हम तक पहुंचता है वो एक फोटोन के रूप में, टेनी पार्टिकल्स के रूप में पहुंचता है। जब ये फोटोन फोटोवोल्टिक सेल जो है, सोलर सेल इस पर स्ट्राइक करते हैं तो इस वजह से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन वहाँ से अपनी जगह से रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। तो उसके रिप्लेस से, उसके मूवमेंट से, ठीक है, उसके घूमने से क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। अब ये इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस होती है इसको हम समझ लेते हैं। जैसे कि इसमें दिखाया है कि सूर्य का प्रकाश जैसे फोट जो फोटोन के रूप में है, ठीक है, ये किस रूप में है, फोटोन, फोटोन आपने पढ़ा होगा, ठीक है, फोटोन के रूप में है, ठीक है। फोटोन के रूप में जब ये सोलर जो सेल है, फोटोवोल्टिक सेल जो है, उस पर स्ट्राइक करता है, ठीक है, स्ट्राइक करता है तो क्या होता है, उस वजह से क्या होता है, जो ये बॉन्डेड, देखिए देखिए फोटोवोल्टिक सेल को मैंने यहाँ पर दिखा रखा है, ये जो दिखा रखा है फोटोवोल्टिक सेल को इस तरफ से, आ, ये ऐसे करके सिलिकॉन, ठीक है, और आ, कोई अदर सेमीकंडक्टर जैसे इम्प्योरिटीज़ मिला लेते हैं इसमें, जैसे फास्फोरस, बोरॉन, कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, उसके द्वारा जुड़ा होता है। तो क्या होता है, जैसे ही ये फोटोन इसमें स्ट्राइक करता है, मान लीजिए ये फोटोन ने यहाँ पर इसे मारा, धक्का दिया, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, निकल जाएगा अपनी जगह से, और क्या करेगा, पूरे उसमें मूव करने लग जाएगा इधर उधर, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं कि होता क्या है। जैसे कि आपने सैंडविच देखी होगी, ठीक है, सैंडविच में क्या होता है, एक ब्रेड होता है, एक ब्रेड होता है, उसके बीच में टिक्की विक्की डली होती है, ठीक है। तो यहाँ भी जो आकृति होती है वो सैंडविच की तरह होती है, ठीक है। जो ऊपर का पार्ट होता है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, एन टाइप सेमीकंडक्टर, और नीचे के टाइप, नीचे के उसको कहते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर। अब एन टाइप सेमीकंडक्टर और पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या होते हैं, इसको समझ लेते हैं। जैसा कि डायग्राम में दिख रहा है N type semiconductor. N type semiconductor में क्या करते हैं हम, इसमें सिलिकॉन के साथ कौन सी मिला देते हैं, फास्फोरस को मिला देते हैं, ठीक है। फास्फोरस, फास्फोरस का कितना होता है, फास्फोरस के बाहर पाँच पार्ट, पाँच होते हैं, ठीक है, पंद्रह होता है उसका परमाणु। तो क्या होता है कि उसकी जो आउटर सेल होती है उसमें कौन कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, पाँच इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जैसा कि इसमें देख सकते हैं, देखिए जो पिंक से कर रखा है, यहाँ पर जो पिंक से कर रखा है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फोटोन, फोटोन के फास्फोरस के कितने हैं, एक दो तीन चार, ये जो चार हैं वो सिलिकॉन के साथ क्या करेंगे, कोवलेंट बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है, सहसंयोजक बॉन्ड बनाएंगे, कोवलेंट बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है। और बाकी जो बच गया एक इलेक्ट्रॉन ये, ठीक है, जैसे ये जो दिख रहा है आपको, जैसे मैं इसको ब्लैक से दिखा देता हूँ, ये जो ये इलेक्ट्रॉन बच गया, ठीक है। ये क्या करेगा, सेल के साथ बंधा हुआ है, ठीक है, मतलब किसी के साथ पेयरिंग में नहीं है, किसी के साथ कोवेलेंट बॉन्ड में नहीं है, बस सेल के साथ जुड़ा हुआ है। अब क्या होता है, जैसे ही मान लीजिए ये है सूर्य का प्रकाश, ठीक है, सूर्य का प्रकाश फोटोन के रूप में है, फोटोन ने क्या करा, इस पर स्ट्राइक किया, स्ट्राइक किया, ठीक है, स्ट्राइक किया तो क्या हुआ, पूरी संरचना हिल गई, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या हुआ, मूव हो गया, अपनी जगह से निकल गया, और निकलने से क्या होगा, यहाँ पर कैविटी बन जाएगी, खाली स्थान बन जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, ये निकल के मूव हो गया, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, इस कंडक्टर यानी कि पूरा जो सेमी कंडक्टर बन गया, एन टाइप सेमी कंडक्टर जो बन गया है, ठीक है, इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाती है इलेक्ट्रॉन के मूव से, ठीक है। अब समझ लेते हैं कि पी टाइप क्या होता है। जैसे कि यहाँ पर मैंने इसमें दिखाई दिया आगे देखिए कि ये करके देखिए मैंने दिखा दिया कि एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ये मूव हो रहा है, ठीक है, तो ये एन टाइप का हो गया। अब पी टाइप का समझ लेते हैं। पी टाइप में क्या करते हैं कि बोरोन या अदर्स को ले सकते हैं, ठीक है, जिसके परमाणु क्रमांक जो बाहर का होता है, ठीक है, वो तीन होता है, ठीक है, यानी कि टोटल कितना, पाँच बोरोन का, दो अंदर आउट इनर इनर सेल में और आउटर में कितने, तीन, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें सिलिकॉन देखिए, सिलिकॉन ने क्या करा, अब देखिए ये तीन तीन हो गए, सिलिकॉन के चार हो गए, यहाँ पर देखिए बॉन्ड जो बन रहा है, बॉन्ड बनते वक्त क्या हुआ, सिलिकॉन का ने अपने चार बनाए, इधर सिलिकॉन ने चार बनाए, इधर सिलिकॉन ने देखिए यहाँ पर भी हो गया, ठीक है, और ऐसे ऐसे करके सिलिकॉन अपने चार बनाएगा तभी उसकी आउटर सेल पूरी होगी, ठीक है। लेकिन बोरॉन का क्या होता है, बोरॉन के पास तो तीन ही है, तो चौथा बोरॉन लेगा किसी से या बनाएगा। देखिए बोरॉन ने यहाँ पर बनाया, देखिए इस जगह देखिए बोरॉन ने यहाँ बनाया, इसके साथ बना लिया, इसके साथ बनाया, इसके साथ, बोरॉन के आउटर में क्या हो गए सिक्स, ठीक है। सिलिकॉन इधर इधर जो इधर वाला है इसके पूरे हो गए, इधर वाले के पूरे हो गए, इधर वाले के हो गए। अब जो नीचे रह गया, ठीक है, ये बोरॉन के साथ क्या बनाएगा, यहाँ तो सिलिकॉन का इलेक्ट्रॉन होगा, लेकिन यहाँ बोरॉन का क्या है, कैविटी, ठीक है। तो क्या होगा, इसके अंदर क्या होता है, खाली स्पेस होता है। इसी खाली स्पेस पे क्या होता है, जैसे अब ये खाली स्पेस जो दिख रहा है ना, अब आप कहेंगे कि नीचे वाला सिलिकॉन कैसे कैसे करेगा, मूव करेगा, आ, कैसे उसका वर्क होगा, वो तो अनबैलेंस रह गया। तो क्या होता है ना कि ये जो इलेक्ट्रॉन होता है, आप ये जो इलेक्ट्रॉन देख रहे हैं, ये जो बोरोन ने सिलिकॉन के साथ ये जो बना रखा है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव कर जाता है कभी, ठीक है, और कभी क्या होएगा फिर एकदम से यहाँ आ जाएगा। तो ऐसे करके इसका वर्क चलते रहता है, इलेक्ट्रॉन मूव होते रहता है, ठीक है, तो इस वजह से पूरा वर्क चलते रहता है, ठीक है। ऐसे करके क्या होता है, पूरे उसमें इलेक्ट्रॉन मूव होते रहता है और इससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है। अब हम समझ गए कि पी टाइप और एन टाइप के होता क्या है सेमीकंडक्टर एक्चुअल में, ठीक है। अब देखिए पी टाइप और एन टाइप को क्या करा जाता है, जैसे ये दिखाया मैंने यहाँ पर कि कैविटी हो गई, ठीक है, ये कैविटी ऊपर वाले इलेक्ट्रॉन के साथ कोवलेंट बॉन्ड में होगी, लेकिन कोवलेंट बॉन्ड क्या होगा इनके बीच में नहीं होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, कोवलेंट जो बॉन्ड होता है उसमें क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन कभी इधर मूव कर गया, कभी इधर मूव कर गया, इस वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। अब आगे समझ लेते हैं, देखिए ये होता है एक्चुअल डायग्राम कि उसका किसका, सोलर सेल का, फोटोवोल्टिक सेल जो है, ठीक है। इसमें देखिए ऊपर क्या है, आप बताइए, ऊपर फास्फोरस जोड़ा रखा है तो ऊपर क्या है, एन टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है। जैसे मैंने ऊपर बता रहा था सैंडविच में कि ये बीच में देखो लाइन आ गई, ये लाइन आ गई, ये ऊपर क्या हो गया एन टाइप, नीचे क्या हो गया पी टाइप सेमीकंडक्टर, आपस में जोड़ दिए, ठीक है। अब क्या होगा देखिए, इनके जोड़ने से क्या होगा, जैसे इनको जोड़ा तो वैसे ही क्या होता है, यहाँ से देखिए, यहाँ से जो ये फास्फोरस का एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, वो यहाँ की कैविटी के पास जाएगा, ठीक है, इसको फिल कर देगा, ठीक। अब देखिए ये इलेक्ट्रॉन अनबैलेंस है, ये इधर आके इसको फिल कर दिया, ठीक है, क्योंकि ये क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, ठीक है, वैसे ही यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ चले जाएगा। तो बताइए फास्फोरस पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। बोरॉन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव। और ये पॉजिटिव निगेटिव से क्या हो जाएगा, पोल बन जाएँगे, ठीक है। इससे क्या होगा, एक क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है। अभी जो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो गया, इसी का मेन काम है, ठीक है। अब देखिए आगे डायग्राम में देख लीजिए, जैसे कि इसमें मैंने पूरे बॉन्ड बना के दिखा दें कि कैसे कैसे बॉन्ड बनना है, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, जैसे ये है, तो ये देखिए फास्फोरस का ये जो इलेक्ट्रॉन था ये मूव होके इधर आ गया यहाँ पर, ठीक है। वैसे यहाँ फास्फोरस का जो था वो इधर आ जाएगा बोरॉन के पास, ठीक, इसकी कैविटी को फिल कर देगा, ठीक। इस वजह से क्या हो जाएगा, ऊपर पॉजिटिव चार्ज नीचे निगेटिव चार्ज, ठीक है। अब ये पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड बन गया। इलेक्ट्रिक फील्ड से क्या होगा, जितने भी कैविटी होगी, जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ निगेटिव चार्ज आ गया, तो निगेटिव चार्ज क्या करेगा, निगेटिव चार्ज मतलब ऊपर वाला पॉजिटिव चार्ज आ गया, अब पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, निगेटिव चार्ज को अपनी तरफ खींचेगा। तो इस वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जितने भी होंगे वो कहाँ की तरफ, ऊपर की तरफ मूव करेंगे सब फोर्स के कारण, ठीक है। तो इनके बीच में क्या है, डिफ्लेक्शन एक लेयर बन जाती है, ठीक है। इसके बीच में एक लेयर बन गई जो इन दोनों को बांट रही है, मैंने यहाँ पर दिखा दिया है, ठीक है। उस वजह से क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन यहाँ जा रहे हैं, कैविटी क्या हो रही है, नहीं उल्टा बना दिया, कैविटी यहाँ जा रही है, इलेक्ट्रॉन ऊपर मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे मूव करने से इलेक्ट्रिक फील्ड बन गया, ठीक है। अब क्या हुआ, अब सोलर जो सूर्य का प्रकाश है वो पड़ा किस पे, एन टाइप पे, ठीक है। अब किसी पे भी पड़ सकता है, इस पे मूव पड़ा तो इससे क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन मूव हुआ, तो इलेक्ट्रॉन मूव होके किधर जाएगा, ऊपर की तरफ, और जो उसकी कैविटी बची वो किस तरफ आएगी, नीचे की तरफ, ठीक है। कैविटी नीचे, इलेक्ट्रॉन ऊपर, ठीक। इसी से क्या होगा, अब जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन सब कहाँ इकट्ठे जाएँगे, यहाँ ऊपर की तरफ, ये ये ऊपर की तरफ, और कैविटी यहाँ नीचे की तरफ, कैविटी नीचे आ जाएगी, ठीक है। अब क्या होता है, अब जैसे ये डायग्राम में दिखा रखा है, यहाँ से जो जितने भी इलेक्ट्रॉन थे वो यहाँ से सर्किट में मूव करेंगे, क्योंकि ये क्या होता है, डीसी करंट होती है, ठीक है। इसके लिए क्या करना पड़ता है हमें, इन्वर्टर, बीच में एक इन्वर्टर लगाना पड़ता है। इन्वर्टर क्या करता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। आप डीसी सीधा अप्लाई अपने घर पे नहीं कर सकते, आपका सब फूक जाएगा, ठीक है। इसलिए क्या होता है, बीच में इन्वर्टर लगा दिया। इन्वर्टर क्या करते हैं, यहाँ की डीसी को जो करंट आती है उसको एसी में कन्वर्ट कर देता है। ये एसी में हो गया। और इसको हम जब अपने घर वर में लगाते हैं तो क्या होता है, हमारा जो अंदर का बल्ब है वो चालू हो जाएगा। फिर यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकले, ये जो इलेक्ट्रॉन निकले सर्किट में, वो क्या होते हैं, यहाँ पर जो होल होते हैं, ठीक है, उनके साथ फील हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है, सर्किट पूरा हो जाता है। जो होल पहले हुए वो इलेक्ट्रॉन ने फिल कर, फुल फिल फिल कर दिए, ठीक है। तो इससे क्या होता है, सर्किट पूरे टाइम पे चलता रहता है, ठीक है। तो यही था सोलर सेल। Thank you. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए।